दोस्तो नमस्कार सुवागत है आप सभी का अपना चैनल आईएंटी हिंदी टेक में दोस्तो इंडिया पोस्ट पिमेंट बैंक के तरब से एक नया चार्जस लागू होने वाले हैं जो कि इस वीडियो में हम आपको डिटेल पुर्वक जानकारी देने वाले हैं आप वीडिय की आंत तक जरूर बने रहे दोस्तो इंडिया पोस्ट पिमेंट बैंक जो है एक अपरेल से बदलने जा रही है नकत निकासी और जमा करने के नियम अधिक निकासी और जमा करने पर सुलक लगाने वाली है एक अपरेल 2021 से तो चलिए दोस्तो जान लेते हैं कि क्या है नियम और किस परकार के चार्जे जो है एक अपरेल से इंडिया पोस्ट पिमेंट बैंक यानि की IPBB लगाने वाली है दोस्तो हम आपको बता दे कि IPBB के नियम के मताबिक बेसिक सेविंग खाता से एक महीने में चार बार नकत निकासी करने पर कोई सुलक नहीं लगेगा इसकी दोस्तो सेविंग चार और करेंट अकाउंट के मामले में हर महीने 25,000 रुपिया तक के नकत निकासी बीना किसी सुलक की हो सकेगी इससे अधिक की नकत निकासी पर खाता धारकों को निकासी का 0.50 पर तेसत या कम से कम 25 रुपिया सुलक देना परेगा सेविंग या करिंट खाताधारकों को तैसीमा सी अधिक नगत जमा करने पर भी सुल्क देना परेगा जी हाँ यहाँ यहाँ पर निकासी के बारे में भी मैंने आपको बताया जहाँ पर 0.50% चार्ज लगेंगे अगर 25,000 रुपिया से जदा का निकासी करती है महीने की या फिर आप से कम से कम 25 रुपिया की सुल्क जरूर लिया जाएगा 0.50% के अनुसार से यदि 25 रुपिया से कम होता है चार्ज तो आप से 25 रुपिया चार्ज किया जाएगा 25 रुपया से उपर होता है तो 0.50% के अनुसार से चार्ज किया जाएगा तो यहाँ पर नकट निकासी पर भी चार्ज लगाया गया और नकट जमा करने पर भी चार्ज लागू होने वाली है खाता धारक हर महीने में बिना किसी सुलक के 10,000 रुपया तक नकट अपने खाता में जमा कर सकेंगे इससे अधिक जमा करने पर उन्हें जमा होने वाली रासी का 0.50% या कम से कम 25 रुपया हर जमा पर सुलक देना पड़ेगा हाला कि बेसिक सेविंग खाता धारकों के लिए नकट जमा करने की सीमा तै नहीं की गई है आई पी पी भी ने अपने आधार इनेवल पेमेंट सिस्टम यानि कि A.E.P.S. के नियमों में भी बदलाव किया है जो पहले अपरेल से लागू होंगी जी हाँ दोस्तों इंडिया पोश्ट पेमेंट बैंक के तरफ से यही एक नया चार्जस लागो किया गया है जिसमें बताया गया है कि 25,000 रुपिया से ज़्यादा आप महीने की नकत निकासी करते हैं तो आप से चार्ज किया जाएगा जो कि 0.50 फिसद या कम से कम 25 रुपिया आप से चार्ज किया जाएगा और यहाँ पर जमा करने पर भी आप से चार्ज किया जाएगा जो कि 10,000 रुपिया से उपर अगर आप जमा करेंगे तो सेम चार्ज आपको यहाँ पर लगने वाली है 0.50 फिसद या कम से कम 25 रुपिया और बेसिक सेविंग्स अकाउंट की बारे में भी बताया गया है बेसिक सेविंग्स अकाउंट में चार बार तक अगर पैसा निकालोगे तो आप से कोई भी चार्ज नहीं किया जाएगा लेकिन अगर उस महीने में पाचमी वार अगर आप पैसा निकाल देते हो तो आप से जो है 0.50 फिसद या कम से कम 25 रुपिया की चार्ज किया जाएगा तो इस वीडियो में हमने आपको डिटेल पुर्वा की जानकारी प्रदान करा दिया है इंडिया पोस्ट पेमेंट बैंके के तरफ से जो अपडेट आया था जो निया चार्ज की बारे में जानकारी दिया गया था इसके आधार पर हमने आपको जानकारी प्रदान करा दिया है तो उम्मिद करते हैं दोस्तों कि आप लोगों को यह वीडियो पसंद आया होगा वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक करिए सेयर करिए और आप लोग वीडियो के नेचे कमेंट करके बताईए कि आई पी भी यानि कि इंडिया पोस्ट पेमेंट बैंके के तरब से जो यहां चार्ज लागू किया गया है वो कितना तक सही है तो मिलते हैं दोस्तों फिरे के नेव वीडियो में हमें दीजी इजाज़त तब तक के लिए गुड़ बाई